आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर हमें प्रश्न बोला गया है कि निम्न में से कौन सा रसायन जिसके कारण जिसके कारण फोटोक्रोमिक कांच प्रकाश की उपस्थिति में अस्थायी रूप से क्या होता है दोस्तों, गहरे रंग का हो जाता है, ये हमें प्रश्न में पूछा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या बताना है, यहाँ पर हमें बताना है कि यहाँ पर हम कौन सा रसायन प्रयोग में लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम कौन सा रसायन प्रयोग में लेते हैं जिसके कारण से दोस्तों जो हमारा फोटोक्रोमिक कांच जो है, ठीक है, फोटोक्रोमिक कांच जो होता है यह प्रकाश की उपस्थिति में क्या हो जाता है, अस्थायी रूप से क्या हो जाता है, गहरे रंग में हो जाता है, ठीक है, गहरे रंग में यह क्या हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। और ये जो गहरा रंग है दोस्तों क्या होता है, अस्थायी रूप से, मतलब कि यह एक बार गहरा रंग होगा तो क्या होगा, बाद में हमारा परिवर्तित भी हो सकता है, क्योंकि यह अस्थायी रूप से क्या हो रहा है, गहरा रंग हो रहा है, ठीक है, बाद में परिवर्तित भी हो सकता है। स्थायी होता तो एक बार गहरे रंग होने के बाद परिवर्तित नहीं होता, अस्थायी रूप से हो रहा है, अस्थायी रूप से हो रहा है मतलब कि बाद में क्या हो सकता है, इसका रंग परिवर्तित हो सकता है। तो हम जानते हैं दोस्तों ये जो गहरा रंग है, ठीक है, फोटोक्रोमिक कांच में यह किस रसायन के मिलाए जाने के कारण होता है दोस्तों, वो होता है हमारा सिल्वर, सिल्वर आयोडाइड, ठीक है, यहाँ पर हम क्या मिलाते हैं, यहाँ पर हम सिल्वर आयोडाइड मिलाते हैं। अब दोस्तों ये जो हमारा सिल्वर आयोडाइड है, सिल्वर आयोडाइड का सूत्र क्या होता है दोस्तों, इसे हम जानते हैं ए जी आई के तौर पे, यही होता है दोस्तों हमारा सिल्वर आयोडाइड। इसे ही हम मिलाते हैं तब क्या हो जाता है, यह गहरे रंग में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है, यही हमारा आंसर होगा। अब हम एक एक करके विकल्प देखते हैं। सबसे पहले दिया गया अमोनियम नाइट्रेट। तो दोस्तों अमोनियम नाइट्रेट जो है इसका सूत्र क्या होता है, अमोनियम हो गया दोस्तों हमारा एन एच फोर, नाइट्रेट है इसके साथ तो ये हो गया हमारा एन ओ थ्री। तो दोस्तों इसे मिलाने पर यह गहरे रंग में परिवर्तित नहीं होता, तो ये गलत है। सिल्वर आयोडाइड जिसे दोस्तों हम ए जी आई के तौर पर जानते हैं, यही हमारे क्या है, बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। तीसरा दिया गया बोरिक ऑक्साइड, तो ये भी गलत होगा। पोटेशियम सल्फेट, ये भी ऑप्शन हमारा गलत होगा। तो ऑप्शन बी जो है यही हमारा प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।